तहसील के केवलत थाना अंतर्गत के ग्राम उमरी में रात करीब 12 बजे पुत्र ने अपने पिता पर कुल्हाड़ी से गंभीर वार कर हत्या करने का मामला उजागर होने से सनसनी फैल गई।
प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक पिता रामदास धुर्वे 55 वर्षीय निवासी उमरी यह खेती के काम करता था। दिनांक 8 अप्रैल रात उसके बेटे दुर्गेश रामदास धुर्वे ने कुल्हाड़ी से वार कर उसकी हत्या करने की जानकारी पुलिस को प्राप्त होते ही थानेदार राकेश साकरकर अपने तबलके के साथ घटनास्थल पर रवाना होकर घटनास्थल का मुआयना कर हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ तथा सहयोगी की मदद से मृतक का शव प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर रवाना किया गया, जहां डॉक्टरों ने उसकी जांच कर मृत घोषित कर शव विच्छेदन हेतु मेडिकल हॉस्पिटल रवाना किया। सूत्रों की प्राप्त जानकारी के अनुसार हत्यारे पुत्र दुर्गेश को नशे का शौक होने से उसका अक्सर विवाद पिता से होते रहता था। दिनांक 8 अप्रैल की रात भी कुछ ऐसा ही घटित होने की संभावना व्यक्त की जा रही है, जिसके चलते नशे की हालत में आकर हत्यारे बेटे ने अपने ही पिता को मौत के घाट उतार दिया। थाने के हत्यारे दुर्गेश तथा उसके बेटे, भाई व मां को हिरासत में लेकर उनके खिलाफ मामला दर्ज कर उपविभागीय पुलिस अधिकारी अनिल मस्के के मार्गदर्शन में थानेदार राकेश साकरकर मामले की जांच कर रहे हैं। ग्रामीण अंचलों में बढ़ता नशे का कारोबार। विश्वस्त सूत्रों की माने तो उक्त हत्या नशे की हालत में होने की जानकारी प्राप्त हो रही है। साथ ही ग्राम उमरी जैसे छोटे गांव में शराब के साथ साथ गांजा, चरस तथा एमडी पाउडर आदि आसानी से मिलने की जानकारी प्राप्त हो रही है, जिसके आदि होते हुए गांव के युवक प्राय नशे में देखे जा रहे हैं, जिसकी पालक वर्ग अपने बच्चों के भविष्य को लेकर चिंतित नजर आ रहे हैं तथा ग्रामीण अंचल में जल इस नशे के व्यापार तथा नशे के सौदागरों पर नकेल कसने की मांग उठने लगी है। क्या nagpur जिला ग्रामीण के पुलिस अधीक्षक हर्ष पोद्दार तथा उपविभागीय पुलिस अधिकारी अनिल मस्के एवं थानेदार साखरकर ग्रामीण अंचल में फैलते हुए नशे के अवैध व्यवसाय पर अंकुश लगाने में का-, कामयाब होंगे, इस पर ग्रामीणों की नजरें लगी हुई है। INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले, सावनेर।